Hello Everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल pupil teacher में। मैंने आप लोगों के साथ CTET परीक्षा की तैयारी को ध्यान में रखते हुए बाल विकास की CDP की एक स्पेशल सीरीज शुरू की थी, जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ सभी चैप्टर यहाँ पे एक्सप्लेन कर रही हूँ और साथ ही साथ इन चैप्टर से हमारी CTET की ऑनलाइन परीक्षा में जो हमारे एमसीक्यू पूछे गए हैं ये भी मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। इससे पहले मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ बाल विकास के दो अलग अलग जो चैप्टर हैं वो मैंने कवर किए हैं, जिसके अंदर हम लोगों ने ग्रोथ और डेवलपमेंट यानी कि वृद्धि और विकास के बारे में समझा और उसके सिद्धांतों को हमने कवर कर लिया। अगर आप लोगों ने वो पार्ट नहीं देखा तो आपको डिस्क्रिप्शन में उन वीडियोस की लिंक मिल जाएगी, साथ ही साथ आप प्लेलिस्ट सेक्शन में भी देख सकते हैं। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ influence of heredity and environment यानी कि अनुवांशिकता और वातावरण का बच्चे के विकास में किस तरीके से प्रभाव पड़ता है ये हम देखने वाले हैं और इसकी थ्योरी को हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ इसके क्वेश्चन भी हम कवर करेंगे। तो चलिए सबसे पहले तो हम लोग ये समझते हैं कि अनुवांशिकता और वातावरण आखिर में ये है क्या और इनकी क्या महत्वता है। अगर हम यहाँ पे डेवलपमेंट की बात करें, बच्चे के विकास की बात करें, तो ह्यूमन डेवलपमेंट के अंदर दो इंपॉर्टेंट फैक्टर देखे जाते हैं और ये दोनों फैक्टर हमारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट माने जाते हैं, जो कि है Hereditary and Environment. यानी कि अगर हम बच्चे के विकास की बात करें तो इसका एक अभिन्न अंग माना जाता है हमारे अनुवांशिक कारक और हमारा वातावरण। बच्चे के अनुवांशिक कारक जो होंगे और बच्चा जिस वातावरण में बड़ा होगा उसके हिसाब से बच्चे का जो विकास है वो निर्धारित होता है। और कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि इन दोनों कारकों की मदद से बच्चे का जो विकास है वो बहुत बढ़िया तरीके से हो सकता है। अब देखते हैं हेरिडिटी के अंदर क्या चीज़ें आ जाती हैं और साथ ही साथ वातावरण किस तरीके से बच्चे के विकास को प्रभावित करता है। अब चलिए, I hope ये स्लाइड आप लोगों को क्लियर हुई होगी। अब हम समझते हैं कि हेरिडिटी है क्या। देखिए, अनुवांशिकता, अनुवांशिक कारक होते क्या हैं? ऐसे कुछ कारक जो हमें हमारे पूर्वजों से मिलते हैं। अब देखिए, ये जो हेरिडिटी होती है क्या होता है, ये एक तरीके से हमारे बायोलॉजिकल प्रोसेस है, ये एक तरीके से जैविक प्रक्रिया मानी जाती है, जिसके अंदर होता क्या है, कुछ भौतिक जो लक्षण होते हैं यानी कि कुछ फिजिकल जो ट्रेट होते हैं वो हमारे पेरेंट्स से हम लोगों को ट्रांसफ़र होते हैं। यानी कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन ट्रांसफ़र होने वाले कुछ ट्रेट, कुछ हमारे भौतिक जो लक्षण होते हैं उनको हम हेरिडिटी यानी कि अनुवांशिकता के अंदर रखते हैं। अब देखिए, यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ है कि एक बच्चे को माता-पिता के द्वारा विरासत में मिले हुए कुछ गुण। अब देखिए, यहाँ पे हम लोगों को पता होना चाहिए कि कौन से कैरेक्टर होते हैं जो कि ट्रांसफर होते हैं। अगर हम आंखों के कलर की बात करें, आंखों के रंग की बात करें, तो वो हमारे जो पिता होते हैं या पिता माता दोनों से ही हमारे को विरासत में मिलते हैं। तो देखिए, कुछ ऐसे फैक्टर होते हैं जो कि हम लोगों को विरासत में मिलते हैं और उसको हम किसके अंदर रखते हैं, उसको हम हेरिडिटी के अंदर रखते हैं, यानी कि जो हमारे अनुवांशिक कारक होते हैं उसके अंदर रखते हैं।
इसके अलावा देखिए अगर हम हेरिडिटी की बात करें तो जेनेटिक्स और जीन्स इन शब्दों से भी हम लोगों को अच्छी तरीके से फेमिलियर होना होगा। तो देखिए यहाँ पे आप एक पिक्चर देख सकते हैं जिसमें दो जो व्यक्ति हैं वो बात कर रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि हेरिडिटी क्या है और जेनेटिक्स क्या है। तो देखिए हेरिडिटी यानी कि जो अनुवांशिकता होती है वो क्या होती है, कुछ ऐसे ट्रेट, कुछ ऐसे लक्षण जो होते हैं जो पेरेंट्स से उनके ऑफस्प्रिंग में मिलते हैं। ऑफस्प्रिंग होता क्या है, जो बच्चे होते हैं उनको ऑफस्प्रिंग बोलते हैं। अब देखिए कुछ ऐसे ट्रेट, कुछ ऐसे भौतिक लक्षण जो कि पेरेंट्स से उनके बच्चों में ट्रांसफर होते हैं उनको हम यहाँ पे हेरिडिटी यानी कि अनुवांशिक कारक बोलते हैं। अब देखिए जेनेटिक्स होता क्या है, जेनेटिक्स यहाँ पे बताता है एक तरीके से यहाँ पे स्टडी, यानी कि यहाँ पे हम लोग जब इस चीज़ को समझें कि कौन से ऐसे ट्रेट है जो कि उनके माता-पिता से उनको मिले हैं, इसकी जब स्टडी करें, यहाँ पे उसका अध्ययन करें, तो इसके लिए हम जेनेटिक्स शब्द का प्रयोग करते हैं। अब देखिए जो ट्रेट यहाँ पे ट्रांसफ़र हुए उनके लिए हेरिडिटी, और जो ट्रेट ट्रांसफ़र होने की जो हम स्टडी करते हैं यानी कि इसका अध्ययन करते हैं उसके लिए क्या शब्द का प्रयोग करते हैं, इसके लिए हम जेनेटिक शब्द का प्रयोग करते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले स्लाइड की तरफ। आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए अगर हम ये समझने की कोशिश करें कि ये जो जेनेटिक्स हैं और जीन्स जो है वो किस तरीके से ट्रांसफ़र होते हैं, तो इसके लिए हम लोगों को गुणसूत्र यानी कि जो हमारे क्रोमोसोम होते हैं उनकी कहानी यहाँ पे हमें पता होनी चाहिए। अब देखिए हमारे शरीर के अंदर जो 23 पेयर होते हैं ये हमारे गुणसूत्र होते हैं यानी कि क्रोमोसोम होते हैं, जिनमें से 22 जो पेयर होते हैं उनको हम ऑटोसोम्स बोलते हैं, और एक पेयर यहाँ पे होता है सेक्स क्रोमोसोम जो कि मेल और फीमेल में डिफ्रेंशिएट करने में मदद करता है। अब देखिए इस चीज़ को अच्छे से समझने के लिए एक बार आप इस फ्लो चार्ट को अच्छे से समझ लीजिए। अगर हम एक मेल की बात करें तो मेल के अंदर जो क्रोमोसोम होता है वो होता है हमारा एक्स वाई, जो कि एक गुणसूत्र का काम करता है, यानी कि यहाँ पे एक तरीके से डिसाइडिंग फैक्टर है कि ये मेल होगा या फीमेल होगा। तो देखिए यहाँ पे जो क्रोमोसोम होता है मेल के अंदर जो पाया जाता है वो है आपका एक्स और वाई, यानी कि एक्स वाई का एक पेयर होता है। इसके अलावा अगर हम फीमेल की बात करें तो इसमें होता है एक्स एक्स। तो देखिए ये यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करने में मदद करता है फीमेल और मेल में। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों ने देखा कि ये हमारे क्रोमोसोम है किनके, पेरेंट्स के, माता पिता के। अब देखिए यहाँ पे स्पर्म और ओवम भी इन्हीं से तैयार होता है, यानी कि ये जो एक्स वाई है ये हमारा किसमें होगा, मेल में होगा, और एक्स एक्स जो होगा ये फीमेल में होगा। अब ये दोनों चीज़ें यहाँ पे हमने अलग कर दी, एक्स और वाई को यहाँ पे अलग कर दिया और एक्स एक्स को यहाँ पे हमने अलग कर दिया। अब देखिए होता क्या है, अगर हम लोग इस चीज़ को और डिटेल में समझे, अगर मेल में से हम लोगों को एक्स क्रोमोसोम मिलता है, मेल में से अगर एक्स क्रोमोसोम आए और फीमेल में से भी एक्स क्रोमोसोम आए, तो एक्स और एक्स मिलके क्या बन जाएगा, एक्स एक्स, और एक्स एक्स की वजह से जो बेबी होंगे, बेबी क्या होगी वहाँ पे, बेबी गर्ल होगी। पर यदि यहाँ पे देखा जाए कि मेल के अंदर से, मेल की बॉडी से यहाँ पे अगर वाई वाला क्रोमोसोम आता है, देखिए फीमेल में से तो दोनों के दोनों एक्स एक्स ही है, फीमेल में से तो एक्स ही आएगा, तो यहाँ पर होता क्या है कि अगर मेल वाले में से यहाँ पे वाई क्रोमोसोम आया और फीमेल में से हमें एक्स क्रोमोसोम यहाँ पे मिलता है, तो एक्स और वाई मिलके इस बार ये क्या बनाएगा, इस बार यहाँ पे बेबी बॉय होगा। तो देखिए यहाँ पे होता क्या है कि यहाँ पे देखा गया, गया है कि अगर मेल की बॉडी में से अगर एक्स क्रोमोसोम आए और फीमेल की बॉडी में से भी एक्स क्रोमोसोम आए तो दोनों एक्स एक्स मिलके बेबी गर्ल बनाते हैं। और अगर मेल की बॉडी में से वाई क्रोमोसोम आए और फीमेल की बॉडी में से एक्स क्रोमोसोम आए तो एक्स और वाई मिलके यहाँ पे क्या बनाएगा, एक्स और वाई मिलके बेबी बॉय। तो देखिए अगर हम पॉसिबिलिटी की बात करें कि बेबी का जेंडर क्या होगा, तो यहाँ पे जो 50-50% चांसेस हैं ये डिपेंड करता है कि कौन सा क्रोमोसोम जो है, कौन सा गुणसूत्र जो है वो उन्हें पिता से प्राप्त होता है। क्योंकि माता के पास तो जो गुणसूत्र होते हैं यानी कि क्रोमोसोम होते हैं वो सेम होते हैं, यानी कि एक्स और एक्स दोनों सेम होते हैं। जो क्रोमोसोम यहाँ पे वाई आए चाहे एक्स आए, जो क्रोमोसोम यहाँ पे पिता से मिलेगा उसके आधार पे बच्चे का जो जेंडर है, जो सेक्स है वो डिटरमाइन होगा। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि 50-50% चांसेस होते हैं। और ये जो कारक है ये एक तरीके से हमारे हेरिडिटी यानी कि अनुवांशिक कारक के अंदर आएगा, जो कि हमें अपने पेरेंट्स से मिलता है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे बात करें तो देखिए यहाँ पे एक बार CTET की परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया था कि फादर ऑफ जेनेटिक्स से संबंधित, यानी कि जेनेटिक्स के यहाँ पे एक तरीके से फादर कौन है और उन्होंने किस तरीके का अध्ययन किया। तो हम लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए कि जेनेटिक्स ऑफ फादर यहाँ पे ग्रेगर मेंडल को बोला जाता है, जॉर्ज मेंडल को बोला जाता है, जिन्हें हम बोलते हैं फादर ऑफ जेनेटिक्स। और इन्होंने यहाँ पे हमारे जो जनरेशन बाय जनरेशन जो ट्रेट यानी कि जो भौतिक लक्षण होते हैं वो किस तरीके से ट्रांसफर होते हैं, इस चीज़ को समझने के लिए यहाँ पे इन्होंने एक अध्ययन किया था किस पे, पी प्लांट पे। अब देखिए पी प्लांट का हम लोगों को साइंटिफिक नेम भी पता होना चाहिए, इसका साइंटिफिक नेम है पाइसम सटाइवम। और इन्होंने हमें बताया है कि जो ट्रेट होते हैं वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफर होते हैं। तो देखिए बस आपको इनका ये ग्रेगर मेंडल इनका नाम याद होना चाहिए। और इन्होंने किस चीज़ पे अध्ययन किया, इन्होंने मटर के दाने यानी कि पी प्लांट पे यहाँ पे इन्होंने अध्ययन किया। साथ ही साथ इन्हें क्या माना जाता है, इन्हें यहाँ पे फादर ऑफ जेनेटिक्स का टाइटल यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए हम लोगों ने यहाँ पे हेरिडिटी के बारे में डिटेल में देख लिया कि क्या-क्या चीज़ें हमें बेसिक पता होनी चाहिए, और साथ ही साथ हेरिडिटी से संबंधित एक और टर्म यानी कि जेनेटिक्स को भी समझा। ये वाली स्लाइड इंपॉर्टेंट है, आपको लगेगा ये आउट ऑफ बॉक्स है, ये इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम लोगों ने यहाँ पे फादर ऑफ जेनेटिक्स के बारे में यहाँ पे देखा। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे आगे बढ़े तो देखिए ये जो अनुवांशिकता और वातावरण है यानी कि Hereditary और Environment है, इसमें हमारे कौन-कौन से कैरेक्टर ये ट्रांसफ़र किए जाते हैं। अगर हम हेरिडिटी की बात करें तो हमारा जो फिजिकल अपीयरेंस है वो किस तरीके का होगा, हम किस तरीके से दिखेंगे, हमारा अपीयरेंस क्या होगा, वो कहीं ना कहीं हेरिडिटी पे डिपेंड करता है। इसके अलावा अगर हम इंटेलिजेंस की बात करें यानी कि हमारी बुद्धिमत्ता क्या होगी, बुद्धि क्या होगी, ये भी कहीं ना कहीं हेरिडिटी पे डिपेंड करता है।
इसके अलावा जो हमारे फिजिकल ट्रेट हो गए, यानी कि हम किसी चीज़ में बैलेंसिंग कितने अच्छे से कर पाते हैं, कोऑर्डिनेशन हम लोग एक तरीके से तालमेल किस तरीके से बिठा पाते हैं, हम लोगों की जो एथलेटिक एबिलिटी होती है यानी कि स्पोर्ट्स पर्सन की एबिलिटी, कहीं ना कहीं ये जो फिजिकल ट्रेट होते हैं ये भी हमारे हेरिडिटी पे डिपेंड होते हैं। इसके अलावा जो हमारे टैलेंट हो गया या फिर इन्नेट एबिलिटी, यानी कि हमारे जो अंदर से जो हमारी कुछ ऐसी एबिलिटी है, कुछ ऐसे गुण हैं, ये भी हमारे हेरिडिटी पे निर्भर करती है। अब देखते हैं, हमने हेरिडिटी के बारे में तो देख लिया, अब हम एनवायरनमेंट के बारे में बात करते हैं। एनवायरनमेंट होता है हमारे आसपास का वातावरण और उससे हम लोगों को क्या-क्या चीज़ें सीखने को मिलती है और बच्चे के विकास में कहीं ना कहीं वातावरण का यानी कि एनवायरनमेंट का क्या रोल होता है। तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि हमारे आसपास की जो कम्युनिटी होती है और जो स्कूल का इन्वॉल्वमेंट, ये हमारा कहीं ना कहीं बच्चे के डेवलपमेंट पे होता है, बच्चे के विकास पे होता है। बच्चा जितना ज़्यादा लोगों के संपर्क में आएगा उतने ज़्यादा चीज़ें सीखेगा, उतने ज़्यादा बच्चे को एक तरीके से बच्चे का ग्रोथ होगा। इसके अलावा यहाँ पे देखिए, अभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया कि जो हेरिडिटी होती है उसके अंदर हमारा इंटेलिजेंस आता है। अब इंटेलिजेंस को हम किस तरीके से यूज़ कर पाएंगे, किस तरीके से उससे हम चीज़ें सीख पाएंगे, वो हमारे एनवायरनमेंट पे आता है। और एनवायरनमेंट कहीं ना कहीं कैसे हम, हमें मदद करता है, एनवायरनमेंट हमें मदद करता है जितना ज़्यादा हम एक्सप्लोर करेंगे, जितना ज़्यादा हम लोगों के संपर्क में आएंगे। इसके अलावा यहाँ पे रिलीजियस बिलीफ जो है वो हम लोगों को हमारे एनवायरनमेंट से मिलता है, किस तरीके के एनवायरनमेंट में हम बड़े हो रहे हैं। इसके अलावा हमारे किस चीज़ पे रुचि होगी, किस चीज़ पे इंटरेस्ट होगा और साथ ही साथ हॉबी क्या होगी, वो भी कहीं ना कहीं हमारे एनवायरनमेंट पे डिपेंड करता है। I hope आप लोगों को यहाँ पे हेरिडिटी और एनवायरनमेंट यानी कि अनुवांशिक कारक और जो वातावरण से संबंधित जो फैक्टर हैं जो हमारे ह्यूमन डेवलपमेंट में यानी कि जो बालक के विकास में किस तरीके से प्रभावित करते हैं, ये आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और अगली स्लाइड की तरफ। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे हेरिडिटी और एनवायरनमेंट की जब हम बात करते हैं तो हम लोगों को दो इंपॉर्टेंट टर्म और पता होनी चाहिए, जिसको हम नेचर और नर्चर के नाम से जानते हैं। नर्चर होता है पोषण। अब देखिए नेचर होता क्या है, नेचर किसके लिए प्रयोग किया जाता है, कुछ ऐसी एबिलिटी, कुछ ऐसी एक तरीके से आप कह लीजिए क्षमता जो कि हम लोगों को यहाँ पे हमारे जीन्स द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। यानी कि हम लोगों को जो जीन्स मिले हैं अपने माता-पिता से, वो डिटरमाइन करते हैं हमारी कुछ ऐसी एबिलिटी को, इनको हम नेचर के अंदर रखते हैं। अगर मैं आपसे कहूँ कि जो हेरिडिटी है और एनवायरनमेंट है उनमें से कौन सा आपका नेचर होगा, तो आप कहेंगे हेरिडिटी जो है वो आपका क्या कहलाएगा, वो आपका नेचर कहलाएगा, क्योंकि ये हमारी जेनेटिक्स द्वारा डिटरमाइन किया जाता है। इसके अलावा अगर मैं आपसे बात करूं कि नर्चर क्या होता है, नर्चर एक तरीके से होता है पालन पोषण। तो देखिए ये जो नर्चर वर्ड है, ये जो पोषण है, ये हमारा जो अपब्रिंगिंग है यानी कि हम किस तरीके से बड़े हो रहे हैं, किस वातावरण में बड़े हो रहे हैं और किस तरीके की चीज़ें सीखेंगे, वो हमारे Environment द्वारा यहाँ पे डिटरमाइन किया जाएगा और हमारा क्या बिहेवियर होगा, हमारा क्या व्यवहार होगा, ये भी हमारा नर्चर बताएगा। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि Hereditary और Environment में से नर्चर वर्ड कौन सा है, नर्चर हो जाएगा आपका Environment। और देखिए कहीं ना कहीं ये जो Hereditary और Environment हम ये टर्म पढ़ रहे हैं, इन दोनों का ही प्रोडक्ट हमारा डेवलपमेंट माना जाता है, यानी कि बच्चे का जो डेवलपमेंट होगा वो कहीं ना कहीं आपका Environment और Hereditary का प्रोडक्ट माना जाता है। ये भी आप अपने नोट्स में इस चीज़ को ऐड कर लीजिएगा। तो देखिए नेचर जो है आपका क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा Hereditary, और जो नर्चर वर्ड है, जो पोषण है, वो क्या कहलाएगा, Environment। ये हमें क्लियर होना चाहिए। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं एक क्वेश्चन मैंने लिया है, which of the following is predominantly a heredity related factor, यानी कि इनमें से कौन सा Hereditary से रिलेटेड फैक्टर है। तो मैंने कहा था कुछ ऐसे गुण जो कि एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रांसफ़र होते हैं, जैसे कि हमारे आंखों का कलर आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये हमें सी ऑप्शन में यहाँ पे दे रखा है। इसके अलावा जरा एक क्वेश्चन डिस्कस करते हैं जो कि इस बार ही हमारी CTET के ऑनलाइन परीक्षा में यहाँ पे पूछा गया था। इसमें पूछा गया है जो डेवलपमेंट होता है बच्चे का वो किस चीज़ का रिजल्ट होता है। तो देखिए सेकेंड ऑप्शन नहीं हो सकता, ओनली Hereditary, यानी कि जो अनुवांशिक कारक होते हैं सिर्फ उन पर निर्भर करता है। अगला है स्कूलिंग और एजुकेशन, कहीं ना कहीं स्कूलिंग और एजुकेशन पे निर्भर करता है, पर ये कहीं ना कहीं हमारे एनवायरमेंटल फैक्टर के अंदर आ जाते हैं, सिर्फ एनवायरमेंटल फैक्टर। इसके अलावा ओनली Environment भी यहाँ पे गलत होगा, यानी कि सिर्फ वातावरण पे, ये भी यहाँ पे गलत है। तो देखिए जो हमारा विकास होता है, बच्चे का जो विकास होता है वो कहीं ना कहीं Hereditary और Environment, यानी कि जो हमारे अनुवांशिक कारक हैं और जो हमारा वातावरण है, इन दोनों पर ही निर्भर करता है। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का पहला जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। I hope ये जो टॉपिक मैंने आपके साथ डिस्कस किया और इस टॉपिक के क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर हुए होंगे। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए तो इसके पहले के दो पार्ट आप जरूर देखिएगा। जैसा कि मैंने कहा कि उसमें हमने ग्रोथ एंड डेवलपमेंट यानी कि वृद्धि और विकास, और साथ ही साथ हम लोगों ने अगले जो टॉपिक में हम लोगों ने प्रिंसिपल ऑफ Child Development यानी कि जो बच्चों का विकास होता है उसके कुछ सिद्धांतों को हमने कवर किया था। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में। इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे और आप मेरे साथ इसी तरह बने रहिए। साथ ही साथ आप मेरे साथ telegram group पे भी जुड़ सकते हैं जिसका link आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। बाय बाय, टेक केयर।